Hello friends, LGR study के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको ये जानकारी दे दें कि LGR Study पर इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए सभी सब्जेक्ट का तैयारी कराया जा रहा है। तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप जिस भी सब्जेक्ट का तैयारी कर रहे हैं उस सब्जेक्ट का कोई भी वीडियो यदि इस पर अपलोड होता है या फिर लाइव द्वारा पढ़ाया जाता है तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें जो कि LGR Study के नाम से है। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे दें दे देंगे, जहां से आप PDF प्राप्त कर सकते हैं सभी क्लास का जो क्लास आप करेंगे। साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें जो LGR Study के नाम से ही है। और आप हमारे वेबसाइट को विजिट करके यहाँ से बिल्कुल फ्री में PDF प्राप्त कर सकते हैं जो कि LGR Study के नाम से है। तो आप यहाँ जा कर के PDF प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर Online Test लिया जा रहा है। एक सब्जेक्ट का एक चैप्टर कंप्लीट होने के बाद सबसे पहले चैप्टर का तो topic wise topic concept clear कराया जाता है, यानी कि पढ़ाया जाता है। उसके बाद सभी का सब्जेक्टिव कराया जाता है उस चैप्टर का, यानी कि सब्जेक्टिव पढ़ाया जाता है। सब्जेक्टिव पढ़ाने के बाद लाइव ऑब्जेक्टिव पढ़ाया जाता है, ऑनलाइन यानी कि लाइव ऑब्जेक्टिव पढ़ाया जाएगा। और इसके बाद आपको Online Test लिया जाएगा जो कि हमारे मोबाइल ऐप पर लिया जाएगा। इसलिए हमारे मोबाइल ऐप को प्ले स्टोर से जा कर के आप इंस्टॉल कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आज आपका किस चीज़ का क्लास है। तो आज आपका हिंदी का फर्स्ट क्लास है, यानी कि इंट्रोडक्शन क्लास है। और इस क्लास में हम जानेंगे कि हमको हिंदी कैसे पढ़ना है और इसमें क्या-क्या पढ़ना है। तो पहले हम आपको ये बता दें कि हिंदी जो है ये एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है और इसलिए ये दो भागों में बांटा गया है, एक तो व्याकरण और दूसरा जो है आपका बुक, यानी कि व्याकरण और बुक दोनों से आपके बोर्ड एग्जाम में प्रश्न आएंगे और व्याकरण और बुक दोनों पढ़ना है। तो आज हम व्याकरण के बारे में डिस्कशन करेंगे कि व्याकरण में क्या-क्या पढ़ना है। लेकिन हम आपको बता दें कि आपके जो सिलेबस में व्याकरण का टॉपिक है वो क्या है और हम आपको पूरा व्याकरण पढ़ाने वाले हैं। उस टॉपिक को तो पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे, साथ ही साथ पूरा व्याकरण आपको पढ़ाया जाएगा, क्योंकि टाइम बहुत ही पर्याप्त मात्रा में आपके पास है, इसलिए पूरा व्याकरण पढ़ाया जाएगा। तो आइए जानते हैं कि व्याकरण का जो सिलेबस है आपका वो क्या है। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे कि संज्ञा है। तो संज्ञा सबसे पहले आपको पढ़ना है और बिल्कुल इस तरीका से पढ़ाया जाएगा कि आपको कहीं दिक्कत होने वाला नहीं है। संज्ञा पढ़ने के बाद आपको पढ़ना जो है वो है सर्वनाम। तो सर्वनाम का भी एकदम बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर करके पढ़ाया जाएगा। सर्वनाम पढ़ाने के बाद विशेषण पढ़ाया जाएगा। आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि ये सब जो है आपका ये तो पढ़ाएंगे ही गे ही, लेकिन आपको पूरा एकदम बिल्कुल होल व्याकरण पढ़ाया जाएगा, यानी कि पूरा व्याकरण पढ़ाया जाएगा जिसमें आपका ये सब भी आएगा। तो जान जान लेते हैं।
कि क्या था, विशेषण के बारे में हम देख ही लिए। विशेषण के बाद जो है आपका वो है क्रिया। क्या है? विशेषण के बाद है क्रिया, यानी कि वर्ब। वर्ब भी आपके सिलेबस में है और वर्ब को भी आपको पढ़ना है, जो कि बिल्कुल क्लियर क्लियर तरीके से हम पढ़ाएंगे। और वर्ब पढ़ने के बाद आपको क्या पढ़ना है? लिंग पढ़ना है। लिंग के बाद जो है वो कारक है। कारक के बाद समास पढ़ना है आपको। और समास के बाद जो आपकी बात करें तो समास के बाद जो है वो है संधि। संधि भी आपके सिलेबस में है और संधि भी आपको पढ़ना है। संधि के बाद है प्रत्यय और उपसर्ग। क्या है? संधि के बाद जो है वो है प्रत्यय और उपसर्ग, यानी कि प्रत्यय और उपसर्ग भी आपको पढ़ना है। प्रत्यय और उपसर्ग पढ़ने के बाद आपको पढ़ना है विलोम शब्द। तो यहाँ तक जो था प्रत्यय और उपसर्ग तक, ये आपका था ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ये जो रहेगा आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में रहेगा। उसके बाद विलोम शब्द जो है ये भी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में रहेगा। लेकिन विलोम शब्द का मतलब क्या होता है ये हम आपको बता देते हैं। विलोम का मतलब होता है उल्टा। क्या होता है? विलोम का मतलब होता है उल्टा। और जैसे कि हम आपको दे दिया जाएगा कि बेईमान शब्द का विलोम बताना है, यानी कि बेईमान शब्द का विलोम क्या होगा? तो बेईमान शब्द का विलोम जो होगा वो हो जाएगा ईमानदार। क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ईमानदार। और ईमानदार शब्द का यदि विलोम पूछा जाए तो वो हो जाएगा बेईमान। वैसे ही आपको पूछा पूछा जाए कि कठोर शब्द का विलोम क्या होगा, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए रहेंगे तो आपको कोमल लगाना है। कठोर शब्द का विलोम क्या होगा? कोमल। तो विलोम शब्द का मतलब आप समझ ही गए होंगे। अब बात करते हैं पर्यायवाची। ये भी आपके ऑब्जेक्टिव में ही रहेगा। क्या रहेगा? ये भी आपके ऑब्जेक्टिव में ही रहेगा पर्यायवाची शब्द। तो पर्यायवाची शब्द का मतलब होता है एक शब्द का अनेक अर्थ। क्या होता है? एक शब्द का जो है वो अनेक अर्थ होता है। जैसे आपको हम एक शब्द ले लेते हैं, जैसे आँख ले लीजिए। आँख का अन्य शब्द और क्या क्या होगा, यानी कि पर्यायवाची शब्द और क्या क्या हो सकता है? तो नेत्र हो सकता है, नयन हो सकता है और लोचन हो सकता है। तो बिल्कुल कंसेप्ट को हम क्लियर करा करके पढ़ाएंगे आपके व्याकरण को। यदि आपको कोई दिक्कत हो या फिर किसी तरह की जानकारी लेने हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि क्या हमको दिक्कत है, किस चीज़ की जानकारी लेनी है, तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएंगे। और यदि आप टाइम टेबल यानी कि रूटीन को डाउनलोड नहीं किए हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जा कर के रूटीन डाउनलोड कर लें। इससे पता चल जाएगा कि आपका कौन सा सब्जेक्ट किस दिन है। साथ ही साथ वीडियो को शेयर कर दे, शेयर कर दीजिएगा तो जिस साथी के पास ये वीडियो नहीं पहुंच पाया है, जिस स्टूडेंट के पास ये वीडियो नहीं पहुंच पाया है, उनके पास पहुंच जाएगा और वो भी इसका फ़ायदा उठा सकेंगे इस और बिल्कुल फ्री में अपनी तैयारी कर सकेंगे। तो कहाँ थे हम लोग? हम लोग थे पर्यायवाची शब्द पर। पर्यायवाची शब्द के बाद आता है मुहावरा। क्या आता है? मुहावरा। मुहावरा को भी ट्रिक वाइज हम कराएंगे, एकदम आप आसानी से उसका उत्तर दे सकेंगे किसी भी मुहावरा का। जैसे कि आप लोग बचपन में मुहावरा पढ़े होंगे नौ दो ग्यारह होना। क्या? नौ दो ग्यारह होना का मतलब क्या होता है? भाग जाना। इसी तरह के बहुत सारा मुहावरा को हम देखेंगे। मुहावरा के बाद आता है संक्षेपण। ये मुहावरा तक जो था आपका, ये सब ऑब्जेक्टिव वाइज हो गया। सभी आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा, जो कि काफ़ी भारी हो जाता है। बहुत सारा कंसेप्ट यहाँ से क्लियर करना पड़ेगा। इसके बाद है संक्षेपण। संक्षेपण आपके इस हिंदी सब्जेक्ट के किसी भी टॉपिक का एक पैराग्राफ उठा करके रख दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा कि इसको संक्षेपण यानी कि संक्षिप्त में लिखिए, कम शब्दों में लिखिए। ये सभी ट्रिक हम आपको बताएंगे। उसके बाद आता है निबंध। निबंध दे दिया जाएगा आपको सब्जेक्टिव में और इसको कहेगा, आपको कहेगा कि निबंध लिखना है। जैसे दीपावली पर दे दिया, किसी त्यौहार पर दे दिया, पर्यावरण पर दे दिया। इस बार जो है कोरोना पर भी निबंध था। क्या था? कोरोना पर भी निबंध था। तो आपको निबंध लिखना है, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। यदि आपको निबंध लिखना नहीं आता है और आता है फिर भी हम आपको अच्छी तरीके से बताएंगे। अगला है व्याख्या। व्याख्या का जो इंग्लिश होता है वो होता है एक्सप्लेनेशन। क्या होता है? एक्सप्लेनेशन। तो ये भी एक्सप्लेनेशन आपको कहाँ से दिया जाएगा? एक्सप्लेनेशन भी आपको आपके बुक से, यानी कि बुक में जो आपका कविता है और कहानी जो आपको पढ़ना है उसी में से एक लाइन उठा करके, एक पैराग्राफ उठा करके दे दिया जाएगा और कहा आपको बताना होगा है किस कहानी का लाइन है, इसको किसने लिखा, इस लाइन का मतलब क्या है, ये किसका संवाद है, ये आपको करना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर नेक्स्ट क्लास में। जैसा कि आप किताब के बारे में बात हम करेंगे जब किताब का सिलेबस स्टार्ट होगा तब। व्याकरण को बिल्कुल कंप्लीट करने के बाद हम किताब पर जाएंगे और किताब भी हम बिल्कुल इस तरीके से पढ़ाएंगे जिससे आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल कंसेप्ट क्लियरेंस आपका हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। एक बार पुनः हम आपको कह देते हैं कि वीडियो को शेयर कर दीजिए और यदि।